हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं redmi note 10s miui 14.0.2.0 update के बाद slow charging problem के बारे में। जी हाँ गाइस, बहुत सारे लोगों की कमेंट आ रही है कि हमारा डिवाइस miui 14 के बाद स्लो चार्ज हो रहा है। सो गाइस, पूरी आपको बताने वाला हूँ जानकारी क्या कुछ आपको करना है। गाइस, मेरा फ़ोन मैं आपको मैंने टेस्ट करके दिखाया था, एक घंटा और पाँच मिनट के अंदर फुल चार्ज हो गया था गाइस। तो गाइस, आपका फ़ोन इतना स्लो चार्ज क्यों हो रहा है गाइस, कुछ तो कंडीशंस है। तो गाइस, बात आपको सबसे पहले बताने वाला हूँ। पहली बात तो ये कि आप अपने फ़ोन को जब चार्ज करते हैं तो गाइस उस टाइम आपको क्या करना और उसके बाद गाइस आप लोग अपने फ़ोन के अंदर कौन कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स जिनको यूज़ करके अपने फ़ोन को फास्ट चार्ज कर सकते हैं redmi note 10s। तो गाइस यहाँ पर आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, टेलीग्राम चैनल का आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो उसको जाकर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर जो भी न्यूज़ जानकारी वगैरह होती है सबसे पहले डाल जाती है। अभी गाइस आप जैसे अपने फ़ोन को चार्जिंग लगाते हैं तो आपके डिवाइस का गाइस ओरिजिनल चार्जर यूज़ कीजिए, जो कि गाइस मैं पहले से कर रहा हूँ। अभी गाइस आप इसके जो पिन वगैरह है इनको दोस्तों एक बार साफ कर ले, क्लीन कर लेना है, जिससे turbo charging सपोर्ट करेगा। यानी गाइस आपका डिवाइस एकदम turbo charge सपोर्ट करेगा। और गाइस turbo charge सपोर्ट करता है तो आपका डिवाइस फास्ट चार्ज होगा, और turbo charge सपोर्ट नहीं करता है तो गाइस ये आपका डिवाइस क्विक चार्ज होगा, फास्ट चार्ज नहीं होगा। तो मैं सबसे पहले आपको चेक करवा रहा हूँ दोस्तों मेरा डिवाइस फास्ट चार्ज कर रहा है या फिर नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं जैसे इसको चार्जिंग से अटैच करता हूँ और अभी देखिए गाइस turbo charge है। तो गाइस turbo charge मतलब हमारा डिवाइस फास्ट चार्ज होगा। तो गाइस आपको क्या कुछ करना है, सबसे पहले तो आपके डिवाइस को जब आप चार्ज करते हैं तो आपके डिवाइस को कहीं भी मेटल की सतह पर नहीं रखें। मेटल की सतह पर रखने से गाइस आपके डिवाइस है वो दोस्तों हीट हो जाता है, हीट होने से आपका डिवाइस एकदम कम चार्ज होता है। उसके बाद गाइस आपके डिवाइस का टेम्परेचर एकदम मेंटेन रखिए। टेम्परेचर गाइस ज़्यादा रखने से आपका डिवाइस है वो हीट होगा, और सॉरी गाइस टेम्परेचर ज़्यादा होने से आपका डिवाइस है वो क्या होगा दोस्तों, कम चार्ज होगा। देख सकते हैं मेरा टेम्परेचर नॉर्मल है। और गाइस यहाँ पर आप एक काम कीजिए, चार्जर पर फ़ोन को लगा दिया, उसके बाद गाइस बीच में से इसको निकालिए मत, बीच बीच में निकालेंगे उसके बाद गाइस ये कम चार्ज होगा। तो गाइस ये काम कीजिए। और गाइस चार्जिंग के टाइम डिवाइस को यूज़ बिल्कुल मत कीजिए, उस टाइम यूज़ करने से डिवाइस दोस्तों बिल्कुल चार्ज नहीं होने वाला आपका। तो गाइस आप लोग इस चीज़ का भी ध्यान रखें। और गाइस यहाँ पर आप लोग चेक करें टेम्परेचर वगैरह क्या कुछ है, और गाइस क्या कुछ है आपकी जो मिली एम्पेयर के अंदर धारा ले रहा है, इलेक्ट्रिक ले रहा है दोस्तों करंट। और गाइस यदि आपका डिवाइस और भी फास्ट चार्ज नहीं हो रहा है या फिर turbo charge सपोर्ट नहीं कर रहा, तो गाइस एक बार आपके दोस्तों जो पिन है चार्जिंग जैक है इसको गाइस थोड़ा सा चेक करवा लें या फिर क्लीन करवा लें। क्लीन करवाने से गाइस आपका फ़ोन फिर से फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करने लगेगा। और गाइस आप लोग डिवाइस दोस्तों यहाँ पर turbo charge सपोर्ट नहीं कर रहे तो इसके लिए गाइस आप अपने पिन को थोड़ा सा साफ कर लें दोस्तों पेट्रोल से या फिर जो भी आपके पास होता है थिनर वगैरह उसे साफ कर लें। उसके बाद आपका डिवाइस turbo charge सपोर्ट करने लगेगा। और गाइस इस डिवाइस के अंदर गाइस वैसे चार्जिंग प्रॉब्लम नहीं है। यदि गाइस आप लोग इन कंडीशंस को फॉलो करते हो तो आपके डिवाइस के अंदर दोस्तों फास्ट चार्ज होने वाला है। बीच में गाइस बिल्कुल यूज़ मत कीजिए और गाइस डिवाइस को ऑफलाइन मोड के अंदर रख दीजिए, उससे गाइस और भी फास्ट चार्ज होता है। बीच में नोटिफिकेशन वगैरह नहीं आते। और गाइस ऑफलाइन नहीं रख सकते तो डाटा तो बंद कर ही सकते हो, ब्राइटनेस को लो कर देना, जीपीएस वगैरह बंद कर देना। तो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आने वाली वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट नए वीडियो में। Thank you दोस्तों।